इस संसार को बनाने वाले ब्रम्हा जी ने एक बार मनुष्य को अपने पास बुला कर पूछा तुम क्या चाहते हो? मनुष्य ने कहा, मैं उन्नती करना चाहता हूँ, सुख शांती चाहता हूँ, और चाहता हूँ कि सब लोग मेरी प्रशनसा करें ब्रह्मा जी ने मनुष्य के सामने दो थैले धर दिये वे बोले इन थैलों को ले लो इन में से एक थैले में तुम्हारे पडोसी की बुराईयां भरी है उसे पीट पर लाद लो उसे सदा बंद रखना न तुम देखना न दूसरे को दिखाना दूसरे थैले में तुम्हारे दोश भरे हैं उसे सामने लटका लो और बार बार खोल कर देखा करो मनुश्य ने दोनों थैले उठा लिये लेकिन उससे एक भूल हो गई उसने अपनी बुराईयों का थैला पीठ पर लाद लिया और उसका मुह कसकर बंद कर दिया अपने पडोसी की बुराईयों से भरा थैला उसने सामने लटका लिया उसका मुह खोल कर वहां उसे देखता रहता है और दूसरों को भी दिखाता रहता है इससे उसने जो वरदान मांगे थे वे भी उल्टे हो गए वहां अवनती करने लगा उसे दुख और अशान्ती मिलने लगी सब लोग उसे बुरा बताने लगे तुम मनुष्य की वहां भूल, सुधार लो तो तुम्हारी उन्नती होगी तुम्हें सुक शान्ती मिलेगी जगत में तुम्हारी प्रशनसा होगी तुम्हें करना यहां है कि अपने पडोसी और परिचितों के दोश देखना बंद कर दो और अपने दोशों पर सदाद रिष्टी रखो